हेलो दोस्तों, मैं रंजीत हूं और इस वीडियो में हम Redmi 4A की अनबॉक्सिंग करेंगे। और ये एक बजट ओरिएंटेड स्मार्टफोन है जो Xiaomi ने लॉन्च किया और इसका दाम है 6000 और ये Amazon India पे सेल होएगा। और जैसा आप देख सकते हैं ये स्मार्टफोन हमें मिलता है, इसका ये प्लास्टिक कवरिंग में निकाल देता हूँ। इसमें पाँच इंच की स्क्रीन हमें मिलेगी और बा इसके बारे में बाद में बताता हूँ। कुछ पेपर वर्क है पीछे और एक बेसिक मैनुअल भी दिया गया है इसमें। और हमें एक पावर ब्रिक मिलता है जो एक नॉर्मल पावर ब्रिक है, ये one amp five volts one amp का है और यूएसबी केबल और सिम इजेक्टर टूल, बस इतना ही दिया गया है ये बॉक्स में। इसे हम साइड में रखते हैं। और जैसा आप देख सकते हैं ये है Redmi 3A और काफ़ी हल्का है वेट में। पीछे ये लगता है कुछ मेटल है, लेकिन ये मेटल नहीं दोस्तों, ये पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का है और उसलिए ये काफ़ी हल्का है वेट में। आ, बैटरी इसकी सील्ड है इसमें और यहाँ आपको स्पीकर मिलेगा पीछे। और जब हम ऊपर जाते हैं 3.5 पॉइंट mm हेडफोन जैक मिलेगा और हमें IR Blaster भी मिलता है ये फ़ोन में। आ, इसके द्वारा आप इसको रिमोट कंट्रोल कैसे यूज़ कर सकते हैं और आपके टीवी, एयर कंडीशनर वगैरह वगैरह को कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ हमें वॉल्यूम रॉकर्स मिलते हैं और पावर ऑन ऑफ बटन, ये भी प्लास्टिक में है। और नीचे जब हम जाते हैं हमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट और मेन माइक्रोफोन मिलेगा और यहाँ सिम स्लॉट। ये डुअल सिम डिवाइस है दोस्तों, बट ये हाइब्रिड सिम है। सो आप एक सिम और एक माइक्रो एसडी कार्ड या दो सिम यूज़ कर सकते हैं। और पीछे हमें कैमरा मिलेगा, एलईडी फ्लैश और मी का लोगो। पीछे का कैमरा तेरह मेगापिक्सल का है और front facing camera जो है वो फाइव मेगापिक्सल का है। और मैं इसको बूट करता हूँ और सेटअप करता हूँ और जब तक मैं आपको इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताता हूँ। ये Redmi 4A Snapdragon 425 chipset के साथ आता है जो एक क्वाड कोर प्रोसेसर है। इसमें दो जी बी रैम और सोलह जी बी internal storage मिलेगा। स्क्रीन जो है पाँच इंच का है सेवन ट्वेंटी पी डिस्प्ले के साथ और इसमें जो जी पी यू है वो है अड्रीनो थ्री ज़ीरो एट। जब हम कैमरा के बारे में बात करेंगे, जो रेयर फेसिंग कैमरा है वो तेरह मेगापिक्सल का है और जो front facing camera है वो पाँच मेगापिक्सल का है। और इसमें बैटरी जो है तीन हज़ार तीस मिली एम्पियर की बैटरी दी गई है। और मैंने ये फ़ोन को सेटअप कर दिया और ये Xiaomi का जो MIUI 8 है उस पर चलता है। और अगर आपने कोई भी Xiaomi का फ़ोन यूज़ किया, इंटरफेस वैसे ही लगेगा आपको। इसमें फोल्डर्स दिए गए हैं, गूगल का प्ले स्टोर। और जैसा आप नोटिस करते हैं नीचे तीन बटन दिए गए हैं, लेकिन ये लाइट अप नहीं होते हैं जब हम उसे क्लिक करते हैं। और जब हम इसे टॉगल करते हैं, ये क्विक ऑप्शंस दिए गए हैं और ऑटो ब्राइटनेस सेंसर भी ये फ़ोन में दिया गया है। और जब हम अंदर जाएंगे अबाउट this phone, आ, जैसा आप देख सकते हैं एंड्रॉयड वर्जन 6.0.1 पे है, इसका मतलब ये अभी भी मार्शमेलो में ही है, नोगट नहीं है इस पर। और जैसे ये Xiaomi का MIUI के साथ आता है तो एंड्रॉयड अपडेट जो रहता है वर्जन थोड़ा स्लो रहेंगे अपडेट्स में। और जैसा आप देख सकते हैं ये क्वाड कोर प्रोसेसर है जो 1.4 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक किया गया है और जो रैम है 2 GB है। और जो 16 GB की मेमोरी मिलती है आपको, उसमें से आपको सिर्फ करीबन सिर्फ आठ जी बी जो है फ्री स्पेस मिलेगी, लेकिन आप एसडी कार्ड यूज़ कर सकते हैं अगर आप दूसरा सिम कार्ड यूज़ नहीं करेंगे। सो वो था स्पेसिफिकेशंस के बारे में। और अगर हम अंदर जाते हैं तो इस टूल्स में ये फ़ोन में जैसा आप देख सकते हैं एफएम रेडियो की फंक्शनैलिटी भी दी गई है और इसमें कंपास है। और जैसा मैंने पहले भी बताया था इसके साथ ये IR Blaster है, इसलिए ये मी रिमोट ऐप दिया गया है और इससे हम आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और आपके टीवी वगैरह वगैरह इसको रिमोट कंट्रोल कैसा आप यूज़ कर सकते हैं। सो वो एक अच्छी चीज़ दी गई है। और थोड़ा ब्लोटवेयर प्री इंस्टॉल्ड है, जैसा फ्लिपकार्ट का ऐप। देखते हैं कि हम इसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं या नहीं। सो पकड़ते हैं और अनइंस्टॉल। सो ये जो थोड़े ऐप्स जो है अननेसेसरली आप उनको अनइंस्टॉल कर सकते हैं, जैसा आप देख सकते हैं अनइंस्टॉल कर सकते हैं वो ऐप को। और जब हम कैमरा के बारे में बात करेंगे, इसमें 13 मेगापिक्सल का रियर फेसिंग कैमरा है। तो अभी कैमरा का इंटरफेस मैं खोलता हूँ और जैसा आप देख सकते हैं ये है इसका कैमरा इंटरफेस। थोड़े ऑब्जेक्ट्स नज़दीक लाता हूँ और टैप टू फोकस दिया गया है। और जब फोकस हो जाता है, आप जब टैप करते हैं वो फोटोग्राफ जल्दी से ले ले सकता है, जैसा आप देख सकते हैं। मैं ये पीछे हेडफोन्स पे अभी फोकस करता हूँ। वैसे तो शटर स्पीड काफ़ी अच्छी दी गई है, सिर्फ छः हज़ार रुपये का जो दाम है ये फ़ोन के हिसाब से, लेकिन इसका कैमरा मैं और ज़्यादा टेस्ट करूँगा। सो, दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही ये अनबॉक्सिंग के लिए। अगर आपको कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस है ये Redmi 4A के बारे में तो आप वो क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए और मैं वो मेरे फाइनल रिव्यू में इंक्लूड कर दूंगा। और अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। अभी के लिए बस दोस्तों इतना ही, धन्यवाद, शुक्रिया और फिर मिलेंगे।